Hello and welcome to EWAS. आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत, अभिनंदन व वंदन। माय डियर, आज एक बहुत ही ज्वलंत मुद्दा, एक बर्निंग इशू को लेकर के मैं आपके बीच में आया हूँ कि आखिर उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी 2022 का एग्ज़ाम कब होगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस समय जो चयन आयोग है वो निष्क्रिय ही है, एक तरीके का भंग नहीं हुआ लेकिन भंग जैसा ही है क्योंकि उसका कोरम पूरा नहीं है। दूसरी ओर जब भी हमारे साथी, खास तौर से प्रयागराज के साथी, जागरूक साथी, अपने छात्र हित की लड़ाई लड़ने वाले साथी जब भी प्रदर्शन करते हैं तो उनको ट्वीट के द्वारा शांत कर दिया जाता है कि नया आयोग ही कराएगा परीक्षा। आखिर ये नया आयोग कब आएगा? सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं इस वीडियो को शुरू करने से पहले, ये वीडियो चार से पाँच मिनट का होगा और आज आपकी एक प्रॉब्लम क्लियर हो जाएगी कि ये पेपर कब तक नहीं होगा और कब होने की अति संभावना है। दो बातें आज मैं आपको दो से तीन मिनट में, अधिकतम पाँच मिनट में क्लियर कर दूंगा, बस आप जुड़े रहिए। माय डियर, एक विशेष बात यह है कि हमारे स्टूडेंट्स, कुछ ओल्ड स्टूडेंट्स, कुछ यूट्यूब के जुड़े हुए, सबके पास नंबर है, हमें व्हाट्सएप करके पूछते हैं, मैसेज करके पूछते हैं, कॉल भी कुछ लोग लगा देते हैं हिम्मत करके कि सर टीजीटी का पेपर कब होगा। कुछ लोग तो कहते हैं क्या सर जुलाई में हो रहा है पेपर, कुछ लोग कहते हैं क्या सर ये पेपर रद्द हो जाएगा, नहीं होगा, या इस वर्ष होगा ही नहीं। वास्तव में एक एस्पायरेंट के सामने बहुत बड़ी समस्या है, चाहे वो जितना पढ़ने वाला हो, लेकिन 24 घंटे में एक बार ये प्रश्न आ जाता है कि यार पेपर होगा तो कब होगा, क्या पेपर नहीं होगा। मतलब एक पूरा जोश उत्साह नहीं बन पाता है पढ़ाई का, क्योंकि सामने एक लक्ष्य नहीं है। एक तरफ हमारा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है जिसने टेन प्लस टू का या एम टी एस का ये बता दिया कि 2023 का पेपर कब हुआ, जबकि अभी 22 का नहीं हुआ, वो होने वाला है, लेकिन उसने 23 की डेट पहले से दे दी। एक ये है, और दूसरी तरफ ये देखिए कि नया आयोग बनने के नाम पर आपके सामने कुछ नहीं है, कुछ भी सर्टेनिटी नहीं है, आप अभी ये नहीं क्लियर कर पा रहे हैं। जैसे आप कहना चाहते हैं कि आखिर 2022 का पेपर कब होगा, हम थोड़ा सा फैक्ट्स बेसिस बात करेंगे, कुछ तथ्यों पर आधारित बात करेंगे। जैसे पहली बात हम ये बोलते हैं कि ये पेपर कब होगा, तो ये एक बात तो पक्का है कि ये पेपर नए आयोग को ही कराना है, ये तो आपको ट्वीट से क्लियर हो चुका है। तो अब हम अगर ये चर्चा करें कि ये पेपर कब होगा, तो पहले हमें ये चर्चा जरूर करनी चाहिए कि आयोग कब तक आ जाएगा। देखिए एक बात ध्यान दीजिएगा, आयोग सरकार की मंशा के अनुरूप बनते हैं। इस आयोग को आने के तीन महीने में ये पेपर होगा। अगर ये आयोग, ये मई का महीना है, इस मई के महीने के लास्ट में आ जाता है, तो जून, जुलाई, अगस्त, बहुत ध्यान से समझिएगा। देखो मई में कुछ नहीं होगा, जून में आपका पेपर नहीं होगा, जुलाई में नहीं होगा, अगस्त में ना के बराबर संभावना। इन तीन महीनों में पेपर नहीं होगा। और ये तब कह रहे हैं जब यदि लास्ट मई तक आयोग अपने अस्तित्व में आ गया, तब इन तीन महीनों में नहीं होगा। अगस्त के बाद, अगस्त के बाद आपका आएगा सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। मई तो हो ही नहीं रहा है, कुछ नहीं हो रहा। जून, जुलाई, अगस्त तीन महीने में पेपर नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, ध्यान समझ लीजिएगा। या तो सितंबर में होगा या अक्टूबर में या नवंबर में, इन तीन महीनों में। सपोज that ये आयोग जून तक बन के तैयार हुआ और जुलाई में इसने काम करना शुरू किया कायदे से, तो ना जुलाई होगा, ना अगस्त होगा, ना सितंबर, फिर अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। यानी कि यूँ समझ लीजिए आप कि अगले तीन महीने जून, जुलाई, अगस्त, प्रैक्टिकली सोचिए कोई चांसेज नहीं है। अगर आयोग एक महीने में आ जाता है तो भी नहीं तीन महीने पेपर होना है, लेकिन जब ये पेपर होगा तो अति संभावना है कि बहुत जल्दी, अगर देखो अगस्त में करा ही नहीं सकता है, बहुत जल्दी कराएगा तो सितंबर या अक्टूबर या नवंबर, ये दिसंबर भी चला जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं है। दो हज़ार चौ ये 2023 में अगर पेपर होता है तो इन तीन महीनों में नहीं होगा, अगले इन तीन महीनों में अति संभावित है। बस आप यूँ समझ लो कि अब ये प्रश्न नहीं होना चाहिए कि पेपर कब तक नहीं होगा, कब होगा। अपनी तैयारी में जुटे रहिए और साथ ही साथ में अगर वक्त मिले कभी तो एक ट्वीट अभियान चलाइए कि आखिर ये आयोग कब आएगा, क्या ये आयोग ट्वीट करके ही बन जाएगा? ऐसा नहीं होना चाहिए। ये छात्रों के साथ बहुत बड़ा अहित हो रहा है, बहुत बड़ा अन्याय, एक तरीके का मेंटली टॉर्चर हो रहा है कि आपने फॉर्म भरवा लिया और एग्जाम की डेट नहीं दे रहे हैं। जागो और अपने अधिकारों के लिए लड़ो। बस जो मुझे कहना था मैंने कह दिया। सुनने के लिए शुक्रिया। Thank you.